शुका से दूसरी शादी के लिए शोहर बना हैवान सर में गोलिया मार कर ले ली अपनी बीवी की जान खानेवाल के लाके जहानिया में पेश आया दिल देहला दिने वाला वाक्या जहां इस सफाक शुहर ने अपनी माशुका से दूसरी शादी करने के लिए अपनी बीवी को रासे से हटाने का भ्यानक प्लाइन प्लाइन बनाया और उसे मलताम से वादसे पर विराने में ले जाकर सर में गोलिया मारकर कतल कर दिया और दुराने ढ़िकेती कतल का ड्रामा रचाया इस सफाव शूहर का कैसे हुआ चुम बे नकाब मैं देखिये एक प्लान के जरीए था ये कि इसका कोई पता नहीं चलेगा डिकेटी के डिरामार रचा जाएंगे मैं मसकत चला जाओंगा जिसको पसंद करता उसे शादी कर लेगा बाद में बिसकली जो ये इसका शोहर था उसका किसी और खातून के साथ भी को अफेर था उस दिन ये मुल्तान गियावा था अपनी वाइफ के साथ वापसी पे आते वे मोटसेकलिस ने खड़ा किया है अपनी बेटी को उता रहा है उसके बाद इसने अपनी वाइफ को करीब से सर पे किसी और बेटी के साथ माश करना चल नहीं इसका किसी लड़की के साथ माश करना चल रहा था बीवी इसकी प्संद की नही थै यह उसको बहान में बहांने से ले गया एकी ऐसको खड़गा और को फैर तक बाद में अपने आप को फैर मार दिया जितना बताया हैं, उनने सही बताया है? बिल्कुन, मैंने गुना किया है पूरा खांदान उजाड के रख दिया खांदान में बचे ही क्या है भाफ नहीं करेंगे आप लोगे, सदाद लवाएंगे इसको आप जी, मैं गुनागा रहा हूँ, बस हम आफ कर दे तुमने माफ किया अपनी बीवी को किसी और को पसंद करता था और नहाक अपनी बीवी को इसने माड डाला एक भाई की बहन को, एक बज़र्ग बाप की पेटी को और एक मासूम बच्ची की मा को इसलिक टीम जूर्बे नगाब मुजूद है जी खानेवाल में और भी हम बात करेंगे हमारे रिपोर्टर नदीम मुगल से इस पूरे केस के हवाल सी जी नदीम कैसर ये खानेवाल की तहसील जहानिया में वाकिया हुए जहां पर एक जालिम शोहर ने एक दूसरी लड़की खातिर फैर ये सारा करने के बार उस्ति के डिकेती का ड्रामा रचा दिया कि उसने खुद अपने हाथों से फाइर मार के अपनी बीवी को कतल किया पॉलीस मौके बर पहुँची है इसका बयान लिए उसके बाद जब पॉलीस ने सारे मामले को इंटेरोगेट किया तो बात ये सामने आई कि कातिल जो है वो इस जफ नम ये शोहर खुद ही निकला है और जब असल हकाइक सामने आए उसमें ये कि एक मुलतान की रहाशी किसी लड़की को पसंद करता था और अपनी शादी से पह खुझा नहीं हुई थी किसी में पसंद करता था एपनी उस शादी को कम्प्लीट करने के लिए आपने ऐस ऐस मचसद को को पूरा चादी कर ले इस ने अपनी पहली बीवी को बड़ी बेरह मी से किम। में उत्षी का ड्रामर जाया. आज कर प्रोगरम जुर्बान नकाब में हम इसी जालिम शुहर का जिसने हाते ओपने बीवी को गुली मार कर उसका जुम के ग़वें जुनकी बेहं करेंगे. इसमें टीम जुर्मे नकाब मुझूद है जी डीपियो खानेवाल फैसल शेदा सब के पास उनसे हम बात करेंगे इस केस के वाले से जिसमें एक शक्स ने बड़ी सफाकियर से अपनी बीवी को हुई मार डाला फैसल सब सब्सक्राइब तो हम आपको बारबा देंगे ये तो एक ब्लाइंड मर्डर था डिकेती के रंग दिया गया था एक शक्स की तरफ से लेकिन ये इस केस को आपने और आपके टीम ने सौट आट कर लिया इस किस के वाले से बताई हो नो डाउट ये एक बहुत बड़ा चैलिंज था हमारे लिए इसके कुछ फैक्स इस तरह से हैं कि 20 जनवरी को रात को को तक्रीम साड़े साथ पौने आठ के करीब 15 की इतला पौलीस को मिलती है कि एक में विहारी मुलतान रोड है उससे अटैच एक ब्रांच रोड है जो के में रोड से आप कहले हार्डी हंडर मीटर आगे जाके एक वकुआ हुए जिसमें डाकों ने डकेटी के दौरान एक औरत को गोलियां मारके हलाक कर दी है और उसके शोहर को गोली लगी है जिससे वो शदीद जखमी है यह वो इतलात ही जो पुलीस को पास होती है उसके फौरण बाद पुलीस वहां रिस्पॉण करती है हम मौके से इनिशल सेट ओफ एविडेंस वहां वेले था वो सारा हम कलेक्ट करते हैं मीनवाइल वहां के ज तोड़ा सा अन्यूजल लगा कि सेरिया में वारदात अमूमन नहीं होती है जानिकेटी को दोरा मर्डर नहीं हो सकता अब डिकेटी भी वहां अन्यूजल हमें यह दूसरा फिर जब हमने उसको जो डैड बॉडी थी जो खातून जो इसमें जो जिनकी हलाकत हुई थी उनकी फिर उस लीट को चलाया आगे और जो इसमें जो उसका हस्बंट था उसका जिनके जो जहांबाग कुई थी इसके अंदर उनके शोहर को जो हमने इनिशिली सौफ उसमें हमने अंडर सर्मनेस रखा और हमने जब उनसे बातचीत करनी शुरू की और चीजें थोड़ी से हमने डिग आउट करना शुरू की तो हमारा शक और गहरा होता गया अल्टिमेटली फिर यह चीज हमने जब उनको कंफरंट किया तो वो बिल्कुल क्लेयर हो गई और उन्होंने पर उसकी डिटेल बताई उस पूरे इंसिडेंट की वो यह थी जो जो मैंने खुद भी सुनी और जो बाकी मेरी टीम थी यह बैसिकली जो यह इसका शोहर था कातिल वो उसका किसी और खातून के साथ भी को अफेर था जो के इस मकतूला जो उसकी वाइफ थी उसके वालिद ने भी हमें यह बात बताई अच्छा यह बड़ा इंटरस्टिंग है कि जो मारने वाला है वो उस कि पढ़ई अपनी बीवी को सगी एक साला बैटी के सामने सर में कोलियां बार कर कटल करने व β cuisine करने के बाद अपनी टांग में खुद ही कोली मारकर जखमी कर लिया और टकेती काट्रामा रचाया। और जब टीम ज purpose कोि जोने से बात कि तो उसने हमारे सवालाट के जवाब देने के बजाए मुख्लिफ हीले बहाने शुरू कर दी कि इतना ये जालम बन गया और इतना इसने प्लान करके अपनी बीवी को कतल किया हमें पता चला डीपियो साब ने हमें बताया जी कि ये मसकत में था तब से ही इसने सोच लिया था जी कि मैंने अपनी बीवी को कतल करना नाम क्या तुम्हारा जफर अली अच्छा कितना अरसा हो गया था तुम्हारा इस बीवी किसा शादी हुए चार सर कतल करने की बज़ा मैं शरमींदाओं जो भी मैंने किये पुलस ने क्यो पकड़ा दुम्हें जुरम किया था पकड़े क्या जुरम किया तुम्हें पता यह लोग को बीवी को अपने हाथों से फायर मारा था तुम्हे सर मैं कुछ नहीं बोलना चाता क्या बजा है पता नहीं मुझे नहीं पता क्या है किसी और लड़की के इश्क में अन्धा शोहर सजा से बचने के लिए ड्रामा कर रहा था और टीम जुर्म नकाब की किस भी सवाल का जवाब सही तरीके से नहीं दे रहा था इसलिए टीम जुर्म नकाब ने उसे गिरफतार करने वाले S.H.O. और उस शक्स कोवाम ने सामने कर दिया ताकि इसका जूट बे नकाब हो सके जब ये अंधा कतल ट्रेस हुआ तो इसने क्या बयान दिया था इसका किसी लड़की के साथ माश करना चल रहा था तो बीवी इसकी पसंद की नहीं थी शुरू तो ही जब शुरू से पसंद नहीं थी शादी करना नहीं चाहता था शादी इसकी होगी हकीकी चाचाजाद के साथ इसके चाछाद लगती थी वो जिसके साथ, इसकी शादी लगतीATHAN के साथ तो जब उसको पसंद नहीं करता था यह मसकत चला गया था एक इसकी बच्ची थी शादी करके मसकत चला उदर तीन साल के बाद फिराए दो अ कर आया करीब इसाड़े साथ वजय है इदर अच्छा ये सारी बातें इसने आपको खुद बताई हैं अपने बियान में कुछ ये से ने बिताई हैं कुछ लोगों ने बिताई हैं अच्छा ठीक है तो इसने इदर आकर दीनपुर्क नजदीक रोड पर उसको खड़ी कारकर फैर मार दिया और बाद में अपने आपको फैर मार दिया तो वन फाई पे काल हो गई है कि इदर डिकेटी होगी है और एक और शादियन नामी उसकी डैथ होगी है और एक आदमी जफर जा वो मजरूब हो गया कॉल भी इसे ने चलवाई थी नाए कि कोई और आदमी था इसका भाई था जिसने काल की थी ठीक है लेकर उसको नहीं पता था उसने तो जो इनो ने बतरा इंफार्मेशन दी तो मैं मौ नौके पे पहुंच गया मौके पहुँच कर जा ईसके जो ती वो इसकी डैथ हो चुकी थी जो इसकी बीवी थी जो इसको निश्तर ले गए थे और उसकी कारवाई कर दी अच्छा यह पोल खुदा कैसा कि यही कातल है जाएरी तो यह लग रगता था ड़केती है जाहरी त दो रात और दो देन मौकान मैं नहीं छोड़ा उसके चक में लोगों से पूछता रहा इसके अहलात वाकिया साब का जो थे उनके बारे में पूछा इनके डेक्टा जाए पिर अभी तो यह इंकार कर रहा है मैंने को तक्दल ही नहीं किया नहीं यह वो तिसकी मर्जी है ना ज यहाते है का ठीक ही उसके मताबक papa कि यह भूदम है घाटल अपनी ब्यूवें को इस अग्स जेतना मताया हूद हैक्राहिंर है गल्ति कि उने माफ़ किया है गल्ती तुम्मारी कलती कहनें से तुमारी ब्यूवी mêmes षाजिए यह ड्रामे बात जाए हो दू में अब ये मामला है, ये हमारे माश्रे में, ये हमारे सिस्टम में ये बड़ा एक है, कि कतल करके, खुद ही इसने ड्रामा रचा दिया अपने आपको जखमी करते हैं, और गोली को, सकें को टच करके आर पार किया है बस, यह इस तरीके से इसने इतना वेल ट्रेंड आओमी है ये पाके साथ दूसरी शादी के लिए अपनी बीवी को सर में दो गोल या मार कर कतल करने वाल शोहर का ज्रम सुबूतों के साथ बेनकाब हो चुका था और ये शक्स अपना इत Ottawa वी दे चुका था और पोलिस के सामने इस ने अपना ज्रम कुबूल भी कर लिया और तमाम वो बार्दसी भाई जिनकी बहन को इस शक्स ने अपने हाथों से कतल कर दिया था सर ये जगड़ा कब से कुछ पता था आपको कि कोई ऐसा जगड़ा चल रहा है भाई सरजी आप इन से पोछ ने अगर कोई हमारे से कोई इफिलाफ है या हमारी बहन से इफिलाफ आये यह बताएं पहले भी इन से पूछ है कि यार कोई खिलाफ हो तो बता दें लेकिन इसके पतने क्या जहन में था कि आपके सामने कि इसने पूरा एक खानदान को उजाड के रख लिए इस अक्स के पूरा खानदान आपका दुबा हो गए कि हम एक ही घर है चाचे ताएक हैं तो क्या बचे है यह तो अल्ला का एक यकीन करो कि एक फृष्टा था जिसने हमें बचा लिए वन्हा जो बचा था वो भी हमारा चला जाता अच्छा इसमें यह पता दें आप चार कर लें गो तो जो इससे मांगो माफ़ी आपकर देंगे जीज़ को माफ़ देंगे अपरी बहन का खूंत जिसके सर पर दो गोलिया चलाई है नहीं सर्जी क्या गुजर रही है अस भाई के उपर ? क्या समझज सकते हो तुम यह मारने से पहले सौच लेते दा करते है उशादी तूम इंकार कर देते मुझे नि पता क्या नि पता मुझे नहीं पता क्या होगा यह भी सिथिस की भेहन मार जी तुम्हें ये नहीं पता क्या हुआ है तुम्हें अफसोस भी नहीं है तुम्हें ऐसे माफ़ी मांग रहे हैं जैसे बहुत बड़ा तुम्हें काम कर लिया तो अल्ला तुम्हें उसका रिवार्ड मांग रहे हो शोहर की जानिब से बीवी और बीवी की जानिब से शोहर को कतल करने के बढ़ते बाकियात हमारे बहुशे के लिए लम्हाई फिक्रिया बनते जा रहे हैं जिनका सदिबाब करना वक्त की आहम जरूरत है टेम जुन बिन अगाब ने बात की महरे कानून वकास अबरेस खान से तो ल़ गुन के अबरेस बात की में आउसा विए बैकल हसून वकु करता होई उसके लगतिय ले खान वह व्हावन खेर गुक्तिय के लाओर ॉन स कि दिकने बात करनिरी घं। मेर स्पेशली पाकिस्तानी माशले में देखने को मिलती है कि अगर हावन बीवी को पता नहीं करता उस पर जल्म करता है उस पर तशद्द करता है और उसके बाद ग्रेलू नचाकियां इस कदर भड़ जाती है जिस तरह हमारी सुसाइटी में बेशमार केसिस मिलते हैं इसके अलावा बेशमार केसिस हमारी सुसाइटी में ऐसे मिलते हैं कि जिसमें हामन जो है शोहर जो है वो अपनी बीवी को कभी तजा फैंक के उसको जला देता है कभी वो पैटरिल फंके उसको आग लगा देता है कभी वो उसको उसका गला घोंड देता है कभी उसको गोलीएं। के इस चीज का एक इंदिया दिया जाए कि मैंने खुद ये वकुआ नहीं किया और सारी ये फैब्रीकेटेड कारवाई करने के बाद और एक फटीशियस सा वकुआ मरत्ब करने के बाद फिर वान फाइव को काल कर दी गई और फिर सब केस के पहलों को ताके पुलिश की नजर में वो खुद को बेगुना साबित कर सके और उस जालिम को उस बेटी का भी कोई हयार नाया जो उसकी एक डेट साल की छोटी ननी बेटी थी उसका भी हयार नाया कि जो उसके साथ उसी मोटर साइकल पे थी इनतहाई अफसोसनाग बात ये है कि हम अपनी ग्रेलू नचाकियों में हम अपनी ग्रेलू मामलात में और अदम बरदाश में इस कदर आगे चले जाते हैं कि जल्म करते हुए जबर करते हुए ये किसी की बेटी की हाईशाथ का यह किसी की बेहन कि आइशात का गला गोड़ते हुए हमारे हाथ नहीं कामते हमारा जमीर हमें मलामत नहीं करता हमारी टांगें नहीं लरसती शादी के बाद भी सपाक शोहर के थे मुलतान में खातून के साथ नाजायस तालुकात शोहर ने बीवी को रास्ते हाटाने के लिए कहा प्लान बनाया और कैसे असलेहा हासल किया और इस असलेहे से कैसे बीवी को कतल किया हकीकत दिल देला देने माली थी उसको भी एंचाला ट्रेल को फालो करें, इंचाला वो बंदा भी हम पकड़ लेंगे, वो पिस्टल पर इसने लिया, उस दिन ये मुलतान गया था अपनी वाइफ के साथ और वहां से ये पिस्टल भी इसके साथ था, वहीं से वापसी पर आते हुए, जब ये में रोड से ब् पर इसके पर पर इस पर बेटी साथ थी उसवक्त, इस वकी आपको बड़े तरीके के साथ, थाय में अपने आपको किया और थाय में और जो इसतरह से है किसी बोन को अवो बंद कीना और और रहें उख आरपार होगा बलकुल, तब इसस तरह एक गोश्ट के अंदर से अराम करने के बाद जो इसने हमें सारा वो बताया है जब यह हमें पता चला पिर हम सब्सक्राइडली पॉलीस ने अपने एक तरीके कार फॉलो करते हैं वेपन आफ अफेंस भी पॉलीस ने वो बरामत कर लिया उसमें वो जो खौल थे मौके से जो पहले दिन उठाये थे वो और बा खाएड़ा तोर पर डाकेती का रंग देता है फिर अपने आपको भी जखमी करता है और फिर वो खुद ही वन फाइफ पे कॉल करके पता भी देता है और भी बदायी बनने की कोशिश करता है कि मेरी बीवी को डाकू दाकू मार गए है लेकिन कतल और जलम और जल्म कभी इसने किसी दूसरी औरत के लिए अपनी बीवी को जान से माड़ा अगर मान भी लिया जाए कि अगर वो उसकी पसंद से शादी नहीं हुई थी तो उसको जान लेने का हक नहीं था वो उसको छोड़ देता उसको कतल ना करता जिसका रविया हमेशा से ऐसे जी बड़ा ये तू बहन को भी जहरों बता देते हम ले जाते जहां वो खा रही है हो हमारी बहन भी खा लेती और यकीन करो कि ऐसा फृष्टा इंसान थी वो अल्ला जानते है जैसे कहते हैं कि एक फृष्टा वो फृष्टा जी थी स्वालों का तुम्हारे पास जवाब है कोई कुछ नहीं है फिर तुम फांसी के लिए तयार उसका मतलब है अल्ला तो बेतर जानता है अपना तुम्हारा दिल क्या कर रहा है अपनी अपनी जान जब बचानी हो ना तो फिर यह लोग यही बात करते हैं अल्ला बेतर जानता है जि- खुद keep n ही कहेंगे मुझे फ़ांसी होनी चाहिए हुझ सजा मुझे मिलेगी आपने हाथों से लिया जान मेरी हुझ सच्छा जान कवना ग॑न ह canyon तो देखा था जब तुम उसको कतल कर रहे थे और कतल करके तुमने चुपा जेना थे सारा मामला ऐसा ही जणाब कतल करके से सारे मैटर चुपा ना था ये पिल्कुल प्लैन के जरी था ये कि इसका कोई पता नहीं चलेगा डिक्रेटी के ड्रामार रचा जाएंगे नामलूम किलाफ मुकदम अंदर जो जाएगा हमें कोई पूछे करना मैं मसकर चला जाओंगा तो दूसरी शादी कर लेगा बाद में दो चार माह जाए साल के बाद जब ये बामला ठंडा हो जा जाता तो फिर इसके साथ शादी कर तो लड़की इसके गाउं की है नहीं नहीं दुकारवालो को पहले बता देजी, मैं उसको पसानगरता हूँ किसी की बहु बेटी ना मरती नहीं तुम्हारे इस पता नहीं पता की वजड़ा से एक एक trabajo और ये चानट चली है तुम्हारी इस कम अकली की वजड़ासे और कम झहनी की वज़ासे मेरा भी सब कुछ ख़तम हो गया ना मेरे पस क्या है कुछ नहीं है ख़तम तुम्हारा तब हुआ जब तुम पकड़े गए हो सब कुछ सब कुछ ख़तम तब हुआ जब ये पकड़ा गया ना पकड़ा जाता तो इसकी तो बहतरीन डिकेती ही हो चुकी थी, बीवी मर चुकी थी और उसके बाद दूसरी इसकी लाइब, क्लियर था, सारा मामलाथ क्लियर थे जब पकड़े जाते हैं, मुझे इसलिए गुसा, अग्रेशन मेरा जो नादमें देखते हैं न अग्रेशन इसलिए जादा होता है, कि बीचारी बेकसूर थी, उसका भाई बता रहा है, फरिश्टा सिफ़त बहन थी इसकी, उसका कोई कसूर नहीं था और जब किसी का कसूर नहीं और बगैर किसी बजा के उसको इस तरह से मार दिया जाए, और शरीफ लोग हैं ये, बचारा, कातल के सामने इस तरीके से बचारा खड़ा है, जैसे बचारा ये, इसने कोई गलत काम कर दिया और ये ऐसे लोग हड़दर्मी का मुझारा करके, और इस तरह के मामला, आप कह रहे हैं, मैंने अपना कुछ सब कुछ ख़तम कर दिया, ख़तम तेरा तब हुआ है, जब तु पकड़ा गया है, पकड़ा ना जाता ना, तो अभी तुम्हारी गर्दन में जो स्रीया है, जो तुम्हारी कितनी क्या मामला तो ने थे, कितना बड़ा जलम कर दिया इसने, और अब बड़े राम से बैठावा जी, मैं मेरे से घल्ती होगी है, मेरा और अल्ला का मामला है, अल्ला कहता है, पहले हकुकल अबाद, पूरे खरो, इस शक्स की, हम इसके जो वालत हैं बचारे उन पर क्या गुदर रही है, जिसकी बैटी को इस शक्स ने मार दिया, और जब से यह कुगा है, और जब से यह कुगा है, वो चार पई पे पड़ गया, इसी गम से, कितना अरसा शादी नहीं जी इसकी, चार साथ, कुछ आइडिया है, वो लड़की कौन थी, कि इसकी जो म प्रामलाद चल रहती है, जिसकी जो मुलतान किये, अचा, तो इसकी बैनोई का रिश्टे यह लग था, लेकिन इसकी बरादराना तालग थे, इसका वालद जो था, मनजूर, वो काफी अरसा सिफाओत हो गया, लड़की के वालद नहीं इसको पाला थे, इसकी बैनों को भी जो बाने किसी नपाला था, और इसकी बैन जो है न वो इसके साले के गार है, और उनकी बैन इनके गार है, लिए बोहत क्लोस और यही बजा थी कि उसको उलादा नहीं कर सकता था, फिर इसने काई, गार री दूम, इसका जो सुसर था न कर दो लोड हरा कि ओर चाचा लगता है तो नोवलली ऐसे कहसिस में अगला आगे चल के मडाई जो हैं अप स्थूले पर चले जाते हैं तो इस हे अप क्या क्या कहेंगे कि एक मार रहा कि ना किसी वॉरत की तसे में जो इस केस का मुदाई है वो इस कातिल का चचा और मक्तूला का वालिद है हमारे सोशल और फैमिली सेट अप को अगर मैं सामने रखते हुए बात करूं कि यह किसी ना किसी स्टेज के ओपर यह कंपाउंड़ेबल हो जाए यह चीज यह इस तरह हो जाए कि यह आपस में सेटल कर लें इसकी लाइकलिवड है लेकिन पुलीस इसको हमें भी बीच में इन्होंने कहा कि जो कातिल पार्टी है कि आप थोड़ा सा अपनी होल्ड कर लें और हम इसमें को तो हमने उसको बड़ा क्लियर कहा कि हमारा पुलीस का बिल्कुल क्लियर मैंडेट है हमने इसको बिल्कुल मेरिट के ओपर प्रॉसेक्यूट करने है आपने एक जान ली है इस पर हम किसी किसम का कोई आपके साथ नर्मी का रवाया नहीं रखेंगे बिल्कुल सरे जी बड़ी पॉजिटिव चीज़ है और ये एक बड़ा इंपॉटन्ट एक फेक्टर है कि पुलीस अपने लेवल पर जो है बेहतरीन काम कर रही है इस पेशली इस केस के हवाले से और हम उमीद करते हैं जिसने जल्म किया है उसको कानून के मताबिक जुरूर स ुलीस उसको किया और इसको पूरी इसके एकुछे किया हैं तो हमारी कोशिश है टीम जुर्म बेनकाब की कि जहां पर पुह जल्म हो रहा है जुर्म हो RAW ना सिर्थ इसको बेनकाब करें बलके फैसल साब ज ऐसे लोगों के हिलाव जो है साहत साहत करनोनी कारवाई की जाए तीन से दो के तहत मडर का चार्ज फ्रेम किया जाए और इस मुकदमे को स्पेशली स्टेट जो है अपनी मुदैयत में लेकर चले चुके होता ये है हमारी सुसाइटी में ये चीज जो है वो देखी भी गई है वो जर्वी की गई है कि जब रिष्टेदारों में शादियें की जाती है और एक रिष्टेदार जिस तरह इसने अपने चचा की बेटी को कतल कर दिया जो इसकी दुलहन थी फिर लेटर ऑन ये किया जाता है कि चुके चचा को भी रहम आ जाता है तरसा आ जाता है फैमली का दबाव आ जाता है और लेटर ऑन जो है वो सुला कर ली जाती है कंप्रोमाइज कर लिया जाता है लेकिन मैं ये समझता हूँ कि ऐसे किसिज में स्टेर जो है वो स्पेशल मेयर्ज अडाप्ट करें और ऐसे मुकदमात को अपनी मुदायत में और स्पेशल इंटरस्ट के साथ जो है वो अदालत में परस्यू करें और ऐसे लोगों को निशाने अबरत बनाएं जो किसी की ले रही हैं जिस चचा ने बाल पोस्ट कर और फिर अपनी बेटी का रिष्टा इस शक्स को दिया उस शक्स ने उन्हें ही दस लिया और उनकी बेटी का कटल कर दिया क्या करीबी रिष्टार होनी की वज़ासे से मुआफ कर दिया जाएगा टेम जुर्मे नकाब ने यही बाइर आजेगा, माफ कर देंगे आप लोग उसे. सर जी माफ क्या करेंगे अब आपको सारा सिस्टम समझा दिये कि जो मेरा भाई है उसकी पांच बेटी है. यानि कि इसने तो आपके सामने आपके सामने पूरा खांदान उजाड़ के रख दिया. खांदान में बचे ही क्या है? वाफ नहीं करेंगे आप लोग ने. सर चलेगा सिस्टम आगे. सदा दिलवाएंगे इसको आप. जो तुमने एक हरकत की है इस पर शरम आ रही है? है? आ रही है. उस वकत कि दर थी शरम? जब उसको कतल कर रहे थे. देखे इसका त्रिका वारदाद देखे जी. खाने का बहाना बना कर अपनी बीवी को बची को लेके जाता है. मोटर साइकल रोकता है. फिर उसके सर पे गोलियां मारता है. फिर अपने आपको सखमी करता है. इसका बड़े राम से इदर लेटा हुआ है सकून से. यह तब पुलिस अगर प्रॉपर कारवाई ना करती तो इस वक्त ये अलाज करवा रहा रहा हुता हूँ और घर में राम सकून से सेब खा रहा हुता है. मादलत के साथ हमारा मकसद इस प्रगैम में ऐसे मकार लोगों को पेनकाब करने का यह है. यह जो अभी भी इस वक्त भी इसलिए हमने S.H.O. साहब को और जो मुक्तूला के भाई इसको हमने सामने कर दे कि हम कोई स्टोरी ना सुना है ऐसी. जो हकाइक है वो यह बताएं और फिर इससे तस्दीग भी करवा ली. सिर्फ इसी अकड़ में है जी मैंने बताना कुछ नहीं. S.H.O. साहब ने साहरी डिटेल्स बता दी, D.P.O. साहब ने बता दिया, मैंने सामने यह तस्दीग कर ली. किसी और को पसंद करता था, और नहाक अपनी बीवी को इसने मार डाला, एक भाई की बहन को, एक बज़र्ग बाप की पेटी को, और एक मासूम बच्ची की मा को. इसमें इतना दी थी कि इसमें इखलाकी जुरत नहीं थी कि मेरी, मेरी एक साल की रिफाकत है. और भाई के रहे हैं, चार शादियां अल्द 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 ने जायज दी विए, हमें बताता तो सही एक बार, हमारी बहन को मारता ना. जो कि ये शक्स अभी भी एक अपने आपको मस्बत तरफ नहीं लेके जा रहा है. अब भी भी ये अकड में है, जैसे इस भाई ने बता दिया कि ये तकबर में है बड़ा, और ये ये मामला आता है, लेकिन उन्हों ने कहा है, पुरी कोशिश है कि कानून के मताबिक कड़ी से कड़ी सेजा मिले, इस तरह के लोगों को अला तला हदायत दें, जो किस तरह के क्राइम करते है, जो अपनों को नहीं चोडते हैं, जने अपनी सग्ही बीबी को नहीं चोड़ा, इसे बहुत बड़ा जलम किया है, जिर्म किया है, और एक और चिसके मताबबक सेजा दूरूर होनी चाहिए, और एक और चीज़ कि एक उरत को मार तुम दूसरी अरत से शादी शुदा बंदा है और उसकी बीवी बीवी को खतम कर दो रस्ते में से हटा दो फिर तुम से शादी करोंगी और ऐसे बेफकूफ कमकल लोग ऐसा कर भी देते हैं और उसने किया और पकड़ा गया खुदारा अपने मामलात को बहते रखें ताकि इस तरह के मामलात से